नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं आप लोग अच्छे होंगे। दोस्तों, जैसा कि पता है, कल के डेट में यहाँ पे ग्रुप डी का रिज़ल्ट पब्लिश किया गया और टोटल यहाँ पे 11 जून का रिज़ल्ट को पब्लिश कर दिया गया है। अभी भी पाँच rrb का रिज़ल्ट आना बाकी है, जो हो सकता है दोस्तों आज शाम तक आपका रिज़ल्ट आ जाए। अब देखिए साथियों, इनमें से बहुत सारे कैंडिडेट ये होंगे जो कि जिनके मन में खुशी के बादल होंगे और मुख पे मुस्कान होगा क्योंकि उनका चयन हो गया है। बाकी मैक्सिमम कैंडिडेट ऐसे होंगे दोस्तों जिनके मन में काफ़ी दुख होगा और जिनका चयन जो है वो नहीं हो पाया। आपको भी भली भांति पता है, यहाँ पे एक करोड़ के आसपास एप्लीकेशन आए हुए थे और अटेंडेंस पचास परसेंट भी लेकर के चले तो आपका जो अधिकांश दोस्तों पचास लाख के आसपास कैंडिडेट यहाँ पे एग्ज़ाम ज़रूर देने गए होंगे। अब देखिए, पीईटी के लिए तीन गुना कैंडिडेट का चयन होना है। सो दोस्तों तीन लाख कैंडिडेट यहाँ पे पीईटी के लिए क्वालिफाई हुए होंगे। बाकी अगर बात करें सैंतालीस लाख के आसपास कैंडिडेट जो है वो डिस्क्वालीफाई हो गए। तो उनके मन में काफ़ी दुख हो रहा होगा कि भाई अब हमारा क्या होगा, अब आगे हम क्या कर पाएंगे। तो इस निराशा के साथ में अब आगे उन्हें क्या करना है दोस्तों, कहीं ना कहीं इस उम्र में आकर के एक ऑटोमेटिकली प्रेशर बन जाता है। घर वाले क्या कहेंगे, परिवार वाले क्या कहेंगे, समाज वाले क्या कहेंगे, और मानसिक एक दबाव रहता है कि अब हमारा क्या होगा, घर में किस प्रकार से हम जवाब देंगे। तो दोस्तों कहीं ना कहीं ये निराशा ज़रूर है और हमारे जीवन में ये आती ही रहती है। लेकिन दोस्तों ये कुछ ही समय के लिए है, उसके बाद कुछ दिनों के भीतर आपका ये सब कुछ ठीक हो जाएगा। और यहाँ पे देखिए आपके लिए नए नए खुशियों का अवसर भी यहाँ पे मौका आपको मिलने वाला है। दोस्तों मैं थोड़ा सा आपको यहाँ पे मोटिवेशन के तौर पे कहना चाहूँगा कि भाई यदि नहीं हुआ है तो बहुत ज़्यादा निराश नहीं होना है। हो सकता है कि दो दो तीन दिन तक आपके माइंडसेट में ये बना रहे कि भाई अब नहीं हुआ तो मेरा क्या होगा, क्या करेंगे हम आगे। तो देखिए दोस्तों, यदि आपका रुचि किसी और फील्ड में है तो उस फील्ड को करें। ज़रूरी नहीं कि भाई ग्रुप डी में ही सिलेक्शन हो जाएगा तो ज़िंदगी हमारा संवर जाएगा, ऐसा कुछ भी नहीं है। देखिए दोस्तों, अभी भी बहुत सारे यहाँ पे नए नए अवसर आपको देखने को मिलेंगे। यदि आपको थोड़ा बहुत इंग्लिश में इंटरेस्ट है तो आप एसएससी की ओर अपना रुख कर सकते हैं। M T S, C S S L, C G L है, सिलेक्शन पोस्ट है। थोड़ा सा भी इंग्लिश की ओर रुचि है दोस्तों तो इस ओर रुख कर सकते हैं। बाकी दोस्तों अगर आपके पास में आईटीआई है तो कहीं ना कहीं आपको फिर से रेलवे के अंदर मौका देखने को मिलेगा, जो कि एएलपी टेक्नीशियन के रूप में होगा और फिर से ग्रुप डी के रूप में होगा। तो ये दो मौके यहाँ पे रेलवे में देखने को मिलेंगे दोस्तों। और अगर ये सब भी नहीं है दोस्तों, इंग्लिश में भी रुचि नहीं है, आईटीआई भी नहीं है, तो थोड़ा सा आप अपने स्टेट की ओर रुख कर ले। स्टेट की ओर यदि रुख करते हैं तो स्टेट में भी बहुत सारे वैकेंसीज आपको देखने को मिलती है। रेवेन्यू डिपार्टमेंट में स्टेट में वैकेंसीज होती है, आपके स्टेट की पुलिस की वैकेंसी होती है। तो इस क्षेत्र में भी आप थोड़ा बहुत अपना रुचि दिखा सकते हैं और आपके स्टेट के अंदर चयन लेना काफ़ी आसान हो जाता है सेंट्रल के मुकाबले में। तो थोड़ा बहुत स्टेट की ओर रुख कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों हमें भी और आपको भी भली बात पता है कि ये उम्र का ऐसा दौर है जहाँ पे टेंशन तो ही होगा, तनाव तो आएगा ही दोस्तों, क्योंकि जितने भी ग्रुप डी वाले कैंडिडेट हैं वो मैक्सिमम 25 के आसपास के एज ही है।
तो ऐसी स्थिति में दोस्तों पढ़ाई के साथ साथ आपको जिस भी फील्ड में रुचि है कुछ एक्स्ट्रा इनकम जनरेट करने की प्रयास करें, ताकि आपको और आपके परिवार वाले के ऊपर भी दबाव ना पड़े कि भाई हमारा जो लड़का है वो केवल पढ़ाई कर रहा है और कुछ हो नहीं रहा है। तो इस प्रकार का दबाव आपके ऊपर भी ना बने और आपके परिवार वाले के ऊपर भी ना बने। तो कोई भी फील्ड जिसमें आप रुचि रखते हैं, यहाँ पे जिस फील्ड में भी आपका मन लगता है उस फील्ड की ओर थोड़ा सा आप रुख करें दोस्तों और थोड़ा सा इनकम जनरेट करने का प्रयास करें। तो इस तरह से आपके मन में भी और परिवार वालों के मन में भी कोई प्रेशर नहीं होगा। तो इस तरह से आप जो है वो एक नया अवसर का तलाश कर सकते हैं दोस्तों। बाकी अगर नहीं हुआ है तो यार बहुत ज़्यादा निराश होने की आवश्यकता नहीं होता है, जो भी होता है वो अच्छे के लिए ही होता है। कहीं ना कहीं आपको इससे बेहतर मिलेगा, ईश्वर करे ऐसा हो। और इसी कारण से मैं भी दोस्तों ग्रुप डी ना हुआ हो और ग्रुप डी में आप सक्सेस ना कर पाए हो। तो मेरी ऐसी शुभकामनाएं हैं आपके साथ में कि ईश्वर करे इससे आपको बढ़िया पोस्ट मिले और आप जीवन में सफल हो, खुश रहो। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।